आज के सुन्दरदीन पवित्र वचनों के मनन के लिए मैं सची फिर एक बार आपका स्वागत करना चाहता हूं आज प्रभ्य वचन हमारे लिए क्या कहता है इसके लिए हम पढ़ेंगे इसके लिए हम पढ़ेंगे इबरानियों की पत्री उसका 11 ध्य वचन 6 कुछ इस तरह आप से वहाँ पर लिखाएं और विश्वास बिना परमेश्वर को प्रसन करना अनुहोना है क्योंकि परमेश्व के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है और अपने खोजने वालों को प्रतिफ़ देता है क्या आपने सुना कि विश्वास के बिना हिंदी शुद हिंदी में जिसे इमान कहा जाता है विश्वास ए इमान के बिना उस रचेता इश्वर को प्रसन करना अनुह होना है हमारे भौना है हमारे Hemग गंटों-ो की प्राफणा सवू की प्राफण य hill Z ici smok लिए तो विश्वास पर्मिश्वर को भाता है और जो कोई किश्वास के साथ उसका धुश करता है और वचन यहां पर गुवाही देता है कि परमिश्वर उससे मिल जाते अगर आप आप किसी बात में संगर्श कर रहे हैं तो विश्वास के साथ प्रभू के पास आईए क्योंकि परमेश्वर के राज में विश्वास ही एक करंसी है या पैसा है जिससे हम बातों को अपने जीवन में होता हुआ देख सकते हैं तो आप विश्वास में बढ़िए तो परमेश् जीवर में उसके अस्तित्वों को उसके चमतकारों को निश्य दिखाएगा प्रभव आपके दिन को आशिशित करें